नमस्कार, आप live cities देख रहे हैं। मैं हूं गरिमा भारती और मेरे साथ सीनियर जर्नलिस्ट gyaneshwar मौजूद हैं। bihar ki baat के इस एपिसोड में हम चर्चा करने जा रहे हैं बिहार उपचुनाव को लेकर। वोटिंग हो गई है 30 तारीख को ही और कल यानी कि 2 नवंबर को रिजल्ट आने वाले हैं। एक अलग सी ही धुकधुकी कहें बिहारी भाषा में तो लालू यादव को भी हो रही होगी और Nitish Kumar को भी हो रही होगी, लेकिन जो समय बचा है वो केवल आज की रात का समय बचा है, तो आपको क्या लगता है किसके लिए आज की रात ज्यादा भारी होने वाली
गरिमा जी, एक फिल्म आई थी साहेब बीबी और गुलाम, और उसमें आशा भोसले ने एक गाना गाया था, साकिया आज रात मुझे नींद नहीं आएगी, सुना है तेरी महफिल में रत जगा है।
है? जी। जी।
तो सचमुच आज न लालू यादव की महफिल में किसी को नींद आएगी और न ही Nitish Kumar की महफिल में किसी को नींद आएगी। और उन्हें भी नींद नहीं आएगी जो पक्ष या विपक्ष, मतलब जो चुनाव लड़ रहे थे अपने अपनी पार्टी के लिए और जिनके जिम्मे तारापुर और कुशेश्वर स्थान था। तो आज की रात भारी है, इसमें कोई शक नहीं। और कल रात से ही देखिए माथापच्ची तो चल ही रही है, कल जैसे ही सुबह, कल दो नवंबर है, धनतेरस का दिन भी है, दिवाली किसके यहां मनेगी, दिवाला किसके यहां होगा, यह भी कल तय होगा। किसके यहां रसगुल्ला बटेगा और किसके यहां बीपी मापने को डॉक्टर बुलाए जाएंगे, यह भी तय होगा। तो देखिए रत जगह तो आज है और कल क्या-क्या होगा यह कल्पना से परे है। देखिए मैंने कहा था एग्जिट पोल नहीं बताएंगे और एग्जिट पोल हम नहीं बता रहे, लेकिन जो शब्द आपने कहा ना धुकधुकी, तो दोनों पक्ष अपनी जीत को लेकर आसान्वित हैं, आरजेडी भी जेडीयू भी, और दोनों ही पक्ष का जो दावा है ना, वह दावा बताता है कि थर्मामीटर का बुखार बहुत ज्यादा है। दोनों ही पक्ष से आप पूछिए कि अच्छा ठीक है आप जीत रहे हैं, अंतर कितना से होगा, तो कोई बोलेगा पांच हजार, कोई बोलेगा सात हजार, मतलब पांच से सात हजार। देखिए यदि अंतर और फासला इतना ही है तो भविष्यवाणी बहुत ही कठिन है, क्योंकि आपने एक एक मन को नहीं पढ़ा है। हा? और देखिए ऐसे दैनिक भास्कर ने ऑनलाइन एग्जिट पोल का किया और कहा कि जेडीयू दोनों सीटों पर, मतलब तारापुर और कुशेश्वर स्थान में Nitish Kumar हैं। बिहार विधानसभा के चुनाव में दैनिक भास्कर का एग्जिट पोल सटीक बैठ गया था, लेकिन इसके बाद भी किसी को तसल्ली नहीं है। तेजस्वी यादव मान रहे हैं हम तो चुनाव जीत चुके हैं।
हाँ, उन्होंने तो उन्होंने तो कहा कि हर जाति हर वर्ग का जो व्यक्ति है वो मुझे वोट दे चुका है और जीत मेरी होगी, जनता की यही मंशा है।
आरजेडी, हाँ देखिए, आरजेडी कैंप में तो आगे की रणनीति पर काम चल रहा है और जेडीयू कैंप में यह माना जा रहा है कि हमने कोई नुकसान नहीं किया है, मतलब दोनों सीटें मेरी और दोनों सीटें मेरी ही रही।
आगे कौन सी आगे की रणनीति, मैं चाहूंगी कि आप बताएं।
नहीं, आगे की रणनीति हम बता रहे हैं आपको, लेकिन आप देखिए कल क्या क्या बयान आ सकते हैं।
हम्म, हम्म।
जो हारेगा वह चुप हो जाएगा, कहेगा जनता का जनादेश है, मुझे स्वीकार है, ठीक है ना। कल तक जो कह रहे थे सिट्टी पिट्टी गुम हो जाएगी, जो भी हारेगा। जो जीतेगा, यदि दोनों सीटें जिसने जीत ली, मान लीजिए जेडीयू ने दोनों सीटें जीत ली, तो कहा जाएगा कि देखा ना लालू यादव का क्या भाव था, बिहार की जनता ने बता दिया।
हम्म।
लालू यादव ने दोनों सीटें जीत ली तो लालू यादव मतलब राजद बोलेगा लालू जी तो आए ही थे विसर्जन के लिए, अब विसर्जन की तैयारी कीजिए। अब दोनों सीटें, दोनों सीटों का जो रिजल्ट हुआ वो फिफ्टी फिफ्टी हो जाएगा। हाँ, तो अब ऐसी स्थिति में कुछ कहना, देखिए आरजेडी तो कहेगा कि हम फायदे में हैं, जेडीयू कहेगा कि ठीक है हम समीक्षा करेंगे, और जो हारेंगे वो यह भी कहेंगे कि हम समीक्षा करेंगे। तो देखिए सरगर्मी इतनी तेज है कि जिनके जिम्मे बूथ का जिम्मा दिया गया था उनसे एक एक वोट का ख्याल, एक एक बूथ का ख्याल और एक एक व्यक्ति से नहीं पांच पांच व्यक्ति से तस्दीक किया जा रहा है। कोई कह रहा है कि नहीं यदि 800 मत पड़े हैं तो 500 मेरा है, कोई कह रहा है कि 450 मेरा है, कोई कह रहा है 400 मेरा है, कोई कह रहा है 530 मेरा है। तो इसका एक औसत निकाला जा रहा है और इस औसत के बहाने अपनी जीत और हार का आकलन किया जा रहा है। देखिए ये सच है कि बूथ मैनेजमेंट में जेडीयू का पलड़ा भारी था चुनाव के दिन। वैसे मैं बार बार कह रहा था bihar ki baat में कि उपचुनाव में सत्ता पक्ष का दखल अधिक होता है, लेकिन बूथ मैनेजमेंट के अलावा यदि वोट जिसके साथ होगा वो चुनाव जीत लेगा। बूथ मैनेजमेंट कितना कर लेंगे आप? आप अपने ही बूथ पर बूथ मैनेज कर सकते हैं, लेकिन यदि वोटर निकल गए अपने उम्मीदवार को जिताने के लिए तो फिर आप हार जीत तय नहीं कर सकते हैं, हार जीत वोटर ही तय करेगा। तो ये बड़ी बात है। आपने कुशेश्वर स्थान में भी देखा कि इतना सारा बवाल, कितने इतने सारे ऑडियो वायरल हुए कि भाई कहाँ उसमें जन वितरण प्रणाली की दुकानें भी आ गई, पीडीएस सिस्टम भी आ गया। तो आज की रात बहुत ही भारी है। और अब आपने कहा कि कि आगे की रणनीति क्या है। देखिए, यदि लालू यादव जीत गए तो फिर आप समझ लीजिए कि आगे बहुत कुछ होने वाला है, खेला होने वाला है। हम्म तुरंत जीतनराम मांझी का मन टटोला जाने लगेगा, तुरंत वीआईपी के विधायकों को देखा जाने लगेगा। देखिए वीआईपी में मुकेश सहनी अपने तो कुछ है नहीं, विधायक है नहीं, उनके जो विधायक हैं तो मुकेश सहनी तो हार कर मंत्री बने हैं चूंकि एक पार्टी के अध्यक्ष थे, तो उनके विधायक, अब देखना होगा कि उनके विधायक उनके साथ कितने हैं। एक के बारे में तो कहा जाता है, बाकी पर लोग डोरे डालने में लगे रहते हैं। और यह भी बात है कि कई लोग मंत्री बनने को लालायित भी हैं। तो ऐसी स्थिति में स्थिति बिहार की जो समीक्षा होने लगेगी, सीटों की गिनती होने लगेगी कि नुकसान कितना हुआ, सुमित सिंह का भाव बहुत बढ़ जाएगा। लेकिन यदि रिजल्ट जेडीयू के फेवर में ही गया तो फिर Nitish Kumar तो और आरजेडी के, जेडीयू के जो स्पोक्स पर्सन होंगे, आप देखिएगा कल ललन सिंह राष्ट्रीय अध्यक्ष कैसे बोलेंगे, नीरज कुमार कितने तीखे बयान जारी करेंगे।
नीरज नीरज कुमार पर सबकी नजर रहेगी।
हाँ हाँ, नीरज कुमार बताएंगे कि भाई आए थे आप, कहाँ से आए थे, होटवार से लेकर के चारा घोटाला से लेकर के सब कुछ की बात करेंगे। और जवाब मैं लगातार Twitter और Facebook पर देख रहा हूं, यूट्यूब पर देख रहा हूं, जो कमेंट बॉक्स है कि दोनों ही पक्षों में हौसला बहुत बरकरार है। और जेडीयू की जीत होती है तो कहा यह जाएगा कि Nitish Kumar के चेहरे को बिहार की जनता ने फिर से मोहर लगा दिया है। Nitish Kumar का नेतृत्व बिहार को मंजूर है। Nitish Kumar का सुशासन जिसे कहते हैं वो कि लोग शांति चाहते हैं, भले ही शांति के वास्ते या शांति के बदले कुछ और न मिले या न मिल रहा हो, या फिर जो दूसरी चीजें हैं, जैसे देखिए यदि महंगाई, इसका मतलब हुआ कि महंगाई का मुद्दा गौण हो गया, इसका मतलब होगा बेरोजगारी का मुद्दा गौण हो गया, और फिर और यदि रिजल्ट पर्टिकुलर हुआ तो लालू यादव क्या कहेंगे, महंगाई डायन, बेरोजगारी डायन। तेजस्वी यादव कह चुके हैं कि जनवरी में हम महारैला करेंगे। रिजल्ट प्रतिकूल होने के बाद तेजस्वी यादव पटना कितने दिन रहते हैं, लालू यादव पटना कितने दिन रहते हैं, यह भी देखे जाने के लिए बात होगी कि खुट्टा गाड़ कर बिहार में खुट्टा गाड़ कर बिहार में राजनीति करते हैं कि नहीं करते हैं। क्योंकि लड़ाई देखिए ये दो दोनों सीटें जो हैं, हाँ बिहार की सत्ता को, और जिस तरीके से चर्चाएं हैं, और आपने देखा भी, हमने भी देखा कि गांव-गांव में दोनों ही पक्षों के नेता अजनबी चेहरे, माल असबाब के साथ, सब कुछ के साथ डटे हुए थे, कोई कमी नहीं हो वोट लेना देना है। एक चर्चा यह भी रही कि तारापुर में जो जेडी आरजेडी के जो प्रत्याशी थे वो मक्खी चूस थे, तो यह सूचना भी आरजेडी नेतृत्व को परेशान कर रही है कि उनका मक्खीचूस होना, कंजूस होना चुनाव के दिन कितना डिस्टर्ब कर गया। हुँ? कुशेश्वर स्थान में जो नया प्रयोग किया, कुशेश्वर स्थान और तारापुर दोनों ही जगह नया प्रयोग किया लालू यादव ने, कि आपने देखा कि तारापुर में उन्होंने यादव को यह मानकर कि यादव तो हमें ही वोट करेंगे, मुसलमान तो हमें ही वोट करेंगे, उन्होंने वैश्य समुदाय को टिकट दिया। पहले सफलता भी मिली थी बिहार विधानसभा चुनाव 2020 में कि भाई आपने देखा वहां मोरबा में, आपने देखा सासाराम में, आ, तो अब यहाँ क्या असर हुआ तारापुर में, मुसलमान और यादव, देखना होगा कि यादवों के बूथ पर कितना वोटिंग जो था एग्रेसिव था, और वैश्य, वैश्य को यदि हमने टिकट दिया तो वैश्य हमारे साथ आए कि नहीं आए, यह तय करेगा लालू यादव की आगे की रणनीति को भी।
जी।
तारापुर का रिजल्ट कि हमें माई समीकरण में ही कुछ और जोर घटाव करना है कि वैश्य के साथ भी चलना है। इसी तरीके से आपने देखा कि उन्होंने प्रयोग किया कुशेश्वर स्थान में, कुशेश्वर स्थान में उन्होंने कांग्रेस से सीट छीनी और एक मांझी को, मुशहर को प्रत्याशी बनाया।
गणेश।
कांग्रेस की बात भी देखने की होगी गरिमा जी। देखिए, कांग्रेस के प्रेसिडेंट मदन मोहन झा का मैं कल वक्तव्य सुन रहा था, बसीम ने इंटरव्यू किया था हमारे ही चैनल पर, कि वे कह रहे थे कि यदि हार जाइएगा, आरजेडी को कह रहे थे, तो ये मत कहिएगा कि कांग्रेस का शुरुआत है। तो इसका मतलब ये है कि कांग्रेस को जो मत मिलने वाले हैं, जो भी मिले हैं, वोटिंग तो हो चुकी है, तो वह वोटिंग कितनी हुई थी और उसका असर क्या हुआ। देखिए, यदि तारापुर में वोट बहुत कम मिले तो कांग्रेस के उम्मीदवार के रहने न रहने का कोई फायदा आरजेडी को नहीं हुआ। वोट अधिक मिल गए तो जेडीयू को नुकसान हो गया, आरजेडी कहेगी कि ठीक ही रहा। हा? तो यह देखना होगा कि तारापुर में राजेश मिश्रा अपनी जाति और फिर उन लोगों के बीच में से जिनके पीछे, जिनके लिए वे पिछले पांच सात वर्षों से लगातार सेवा करते आ रहे थे, अमेरिका से आए थे, करोड़ों रुपया बहाया है, कभी स्कूल बैग बांटा, कभी कुछ बांटा, कभी लिखने पढ़ने को किताबें बांटी, तो वोट कितना आया। और ठीक इसी प्रकार से कुशेश्वर स्थान में, कुशेश्वर स्थान में आपको मालूम है कि शुरू से अशोक राम उस क्षेत्र से लड़ते रहे, कई बार जीते कई बार हारे। तो यह माना जाता है कि कुशेश्वर स्थान में अशोक राम के साथ ब्राह्मण मतदाता खड़े होते थे और पुरानी परंपरा चली आ रही थी। लेकिन 2021 के इस उपचुनाव में यह देखना होगा कि जब कांग्रेस अकेले लड़ी तो अशोक राम के साथ कितने ब्राह्मण मतदाता गए और यह कैसे दिखाई पड़ेगा, जो ब्राह्मणों का गांव है, तो ब्राह्मण यदि साथ गए तो नुकसान होगा जेडीयू को, और नहीं गए तो आरजेडी का नुकसान होगा, क्योंकि वोट का बिखराव जो है वहां भी ब्राह्मण वोट का बिखराव आरजेडी वर्सेस जेडीयू की लड़ाई में एक फैक्टर था। तो ये सारे फैक्टर हैं और आज की रात बहुत भारी रात है और कल धनतेरस है।
जी।
देखिएगा, जहां हार होगी वहां लोग चुप हो जाएंगे, खामोश हो जाएंगे। फिफ्टी फिफ्टी होगा तब भी आरजेडी कुछ बोलने की स्थिति में होगा कि हमने शुरुआत कर दी है, हा?
जी।
कि हमने हमने एक सीट तो छीनी ना, हा? लेकिन यदि फिर
तब तब डिफरेंस देखा जाएगा कि कितने से जीते कितने से हारे।
नहीं, देखिए जीत जो जीता वही सिकंदर। वोट तो एक वोट से जीतिए या आप दस हजार से जीतिए या पचास हजार से जीतिए, जो जीता वही सिकंदर। मतलब रिजल्ट के बाद इसका मतलब नहीं, क्योंकि रिजल्ट जो है वो बिहार विधानसभा का जो अंक गणित है, 122 का जो मैजिकल फिगर है, उसको प्रभावित करने वाला है, है?
जी।
क्योंकि आपको पता है कि जो सरकार है वह बहुत कम बहुमत से टिकी हुई है। और जो लालू यादव कह रहे हैं कि हम विसर्जन करने आए हैं, आप सोचिए ना कि जैसे ही एक सीट बढ़ोतरी हुई, यदि एक सीट बढ़ोतरी हो जाती है आरजेडी की तो 115 से 16 हो जाते हैं, तब इन्हें छह की जरूरत होगी, है?
हम्म।
117 हुआ तब तो पांच ही की जरूरत होगी, है? और उधर एक सीट का, अब देखिए असर क्या होगा कि जो बिहार विधानसभा 2020 का चुनाव था उसमें जेडीयू तीसरे नंबर की पार्टी हो गई। चिराग पासवान कहते हैं मेरे कारण हो गई, ठीक है वो फैक्टर रहे भी थे, लेकिन देखना होगा 2021 में उनका क्या हाल हुआ। तो जेडीयू का नुकसान ये है कि 43 सीट से 41 सीट पर आज है, क्योंकि दो सीटों पर जो उपचुनाव हो रहा है वो उन्हीं की खाली सीटें हैं।
हम्म। जी। हम्म।
तो 43 से यदि 42 पर भी आते हैं तो नुकसान उनको है। और लालू यादव को कहने का मौका मिलेगा कि आपके नेतृत्व में लोगों का विश्वास घटा है, है? फिर बीजेपी के भीतर से भी आवाज उठेगी। हम्म, देखिए आपने देखा कि सम्राट चौधरी वहां कैंप कर रहे थे तारापुर में, सम्राट चौधरी कैंप कर रहे थे आपने देखा, लेकिन सम्राट चौधरी क्या कहते हैं कि 2025 में, यह बयान भी आपने सुना होगा कि 2025 में बीजेपी अपने बूते, 2025 में बिहार में बीजेपी का मुख्यमंत्री होगा, यह भी आपने कभी सुना होगा।
जी। जी।
यह भी आपने चुनाव के दिन सुना शकुनी चौधरी सम्राट चौधरी के पिता कि दोनों ही मेरे चेले हैं। उन्होंने तो कंफ्यूज ही कर दिया। जब वोट देकर वे निकले तो और लोगों ने पूछा कि आपने किसको आशीर्वाद दिया, तो उन्होंने कहा कि दोनों मेरे ही चेले हैं, दोनों में से कोई जीत जाएगा तो मुझे खुशी होगी। तो वहां अरुण शाह और राजीव कुशवाहा, मतलब जेडीयू के उम्मीदवार, अरुण शाह आरजेडी के उम्मीदवार, दोनों को ही वे आशीर्वाद दे रहे थे। तो यह उपचुनाव जो है यह भी दिखाएगा कि राजीव कुशवाहा, राजीव सिंह जिनका असली नाम है जेडीयू के प्रत्याशी, उनका जतरा कैसा निकला। पिछला तीन चुनाव वो हार चुके हैं और चौथी बार उन्हें मौका मिला है।
तीन चुनाव के बाद तो उन्हें टिकट ही नहीं मिलता था। यह तो मेवालाल चौधरी चले गए, मेवालाल चौधरी के परिवार वाले चुनाव लड़ने को तैयार नहीं हुए, उनका समर्थन मिल गया, Nitish Kumar का आशीर्वाद मिल गया, Nitish Kumar पहले से जानते थे इसलिए वे मैदान में आ गए। लेकिन उनका जतरा क्या, उनका जतरा जो हारने का जो जतरा उनका बना हुआ था, क्या वो जीत पाते?
क्यों?
कल बाबा बैद्यनाथ धाम में आशीर्वाद मांगने पहुंच गए थे कि बाबा मतदाता तो मत दे चुके हैं, अब अंतिम अर्जी में
अच्छा, मैंने, मैंने सुना कि बहुत सारे प्रत्याशी जो हैं आसपास के जाने माने धाम मंदिर पहुंच रहे हैं आशीर्वाद लेने के लिए।
नहीं, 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 केवल प्रत्याशी ही क्यों, अशोक चौधरी भी पहुंचे, वो तो चुनाव के दिन ही पहुंच गए थे।
अच्छा, पार्टी के बड़े नेता भी पहुंच रहे हैं।
वो तो हाँ, वो तो भी चुनाव के दरमियान ही पहुंचे थे, क्योंकि देखिए अशोक चौधरी, संजय सिंह, नीरज कुमार, ये लोग ऐसे नेता थे जो शुरुआत से तारापुर की जिम्मेदारी और कमान सीधे तौर पर जेडीयू के नेशनल प्रेसिडेंट ललन सिंह ने संभाल रखी थी। ललन सिंह होम्योपैथी डॉक्टर भी हैं, इलाज करना भी जानते हैं, तो उन्होंने संभाल रखी थी। और उधर कुशेश्वर स्थान में आपने देखा कि वहां संजय झा, उमेश कुशवाहा जेडीयू के स्टेट प्रेसिडेंट, लेसी सिंह खाद्य एवं आपूर्ति मंत्री, तो ये तीन, ये सभी मिलकर इस तरीके से, मतलब पूरी तैयारी से, और कोई गांव ऐसा नहीं होगा कुशेश्वर स्थान और तारापुर में, चाहे वहां पहुंचना कितना ही कठिन क्यों ना रहा हो, कि वहां कोई ना कोई नेता और कोई ना कोई बहुत दूर का रिश्तेदार, ऐसे ऐसे लोग पहुंच रहे थे कि जैसे अपने यहाँ एक कहावत है गरिमा जी की, कद्दू का लत्तर, ऐसे भी कद्दू में लत्तर होता है, तो रिश्तेदारी में भी कद्दू का लत्तर हो जाता है।
हम्म, हम्म। जी,
हाँ? तो अब ये बताया जा रहा था, नहीं पचल का ये फलनमा के फलनमा के फलनमा के फलनमा के फलनमा के बुआ हथिन, तो फलनमा के फलनमा के फलनमा के फुफ्फा हथिन, फलनमा के फलनमा के फलनमा के दादी हथिन, फलनमा के फलनमा के चाची हथिन, अरे अच्छा के फलनमा, अरे नहीं, हाँ? तो इस तरीके से, मतलब इस तरीके से माइक्रो लेवल पर ये मैनेजमेंट किया गया चुनाव का। और वैसी जगहों पर मैं एक नेताजी का फोटो देख रहा था कि वो मच्छरदानी लगाकर, एयर कंडीशन से बाहर कभी नहीं आए होंगे, मच्छरदानी लगाकर बरामदे पर सो रहे थे और कई रात सो रहे थे। मैं एक बहुत ही बड़े शिक्षक का वो देख रहा था, एक सुदूर गांव में रात को चबूतरे पर बैठे थे, समझे, कोई दूर दूर से, कोई तारापुर से और दूसरे स्थान से वास्ता नहीं था। और लगातार कई दिनों तक, जब तक चुनाव खत्म नहीं हुआ, प्रचार तो खत्म हो गया था अट्ठाईस तारीख को, लेकिन चुनाव तक, हाँ चुनाव तक, देखिए आपको प्रचार करने से रोका गया था ना।
क्योंकि जिम्मेदारी मिली थी।
अब कद्दू के लत्तर की तरह यदि आपके रिश्ते और नातेदार थे तो उनके यहाँ रोकने से, उनके यहाँ थाने से तो कोई रोका नहीं था आपको। तो इस तरीके से तो कद्दू का लत्तर जो है अब वो कितना फल दे गया, किसको फल दे गया।
बिल्कुल।
हम्म, अब लालू यादव की महफिल में जो आज रत जगह होगा, लालू यादव भी जानते हैं कि यदि गड़बड़ हुआ तो फिर क्या क्या लोग कहेंगे, हा? और Nitish Kumar भी जानते हैं यदि गड़बड़ हुआ तो लालू यादव किस तरीके से भौकाल टाइट कर देंगे, वो तो सीधे कहेंगे कि सिंहासन खाली करो, हा? लालू यादव। लेकिन यदि Nitish Kumar जीते तो Nitish Kumar बता देंगे कि लालू जी का वजन कितना है, कितना रहा है, क्योंकि लालू यादव से लड़ना कोई किसी ने सीखा तो वो Nitish Kumar नहीं सीखा। आप चाहे देखिए, उस दिन भी हमने कहा था कि there is nothing wrong in love at bar, ठीक है ना, everything is fair in love and war. तो Nitish Kumar ने सारे रास्ते अख्तियार किए और सब कुछ किया। इसमें भी कोई शक नहीं है कि बिहार में घर घर तक बिजली पहुंच गई, गांव में सड़क पहुंची, यस, इसमें कोई शक नहीं है, ठीक है ना। तो अब ये, लेकिन यह जो उपचुनाव कल नतीजा, कल सुबह से हम और आप दोनों रहेंगे स्टूडियो में और पल पल की खबर बताएंगे अपने व्यूअर्स को कि क्या चल रहा है, कौन कितना मत से आगे चल रहा है, कौन कितना मत से पीछे चल रहा है। देखिए, मैंने कहा ना कि कल बीपी नापने वाले डॉक्टरों की जरूरत भी होगी दोनों महफिलों में, है? कौन जल्दी चादर तान कर सो जाता है और कौन बाइट देने के लिए बिल्कुल एकदम मुस्तैदी से अड़ा रहता है, यह देखने की बात होगी, इसलिए नजर बनाए रखिएगा।
बिल्कुल, कल तो हम लोग नजर बनाए ही रखेंगे, लेकिन वही वाली बात हो जाएगी कि ये जो रात है वो बहुत भारी होने वाली है नीतीश खेमे के लिए भी और लालू खेमे के लिए भी। देखने वाली बात ये होगी कि कल किसका पलड़ा ज्यादा भारी रहता है, माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद किस पर रहता है, दिवाली किसकी अच्छी मनती है। हम और आप नजर बनाए रखेंगे। आप भी हमारे साथ बने रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, साथ ही साथ हमें Twitter पर जरूर फॉलो कीजिए। धन्यवाद।
पक्ष विपक्ष, पक्ष विपक्ष किसी ने अभी मिठाई बांटना नहीं शुरू किया है, कल का इंतजार कर रहे हैं लोग, नहीं तो अब तक तो मिठाई आना शुरू हो जाता था। हाँ, लेकिन अब ये देखिए, जहां जीत मिलेगी वहां से, हाँ, जहां जीत मिलेगी वहां से मिठाई आएगी, जहां जीत नहीं मिलेगी वहां से मिठाई नहीं आएगी।
कंफ्यूजन वाली स्थिति है।
तो इस बार मिठाई की आमद भी कम रहनी है। चलिए, मिलते हैं कल हम लोग फिर से, ठीक है, धन्यवाद।
बिल्कुल, कल मिलते हैं, धन्यवाद।